नमस्कार दोस्तों, Easy Naukri youtube channel पर आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आगामी RRB ALP सेकंड या मेंस के लिए, इसके अलावा आरपीएफ की जो स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं उनके लिए थर्टी डेज़ का क्रैश कोर्स Current Affairs हमने ये सीरीज शुरू करी है और इसका भाग तीसरा लेकर मैं आपके सामने हाजिर हूँ। तो जल्दी से जल्दी मेरे साथ लाइव जुड़ जाइए जिससे कि मैं शो की शुरुआत कर सकूँ। इसके अलावा दोस्तों, आप हमारे जितना भी Pdf फाइल है वो easy naukri dot O R G website से भी प्राप्त कर सकते हैं, या आप हमारे Telegram ग्रुप से जुड़ सकते हैं जिसका ना जिसे आप अपने Telegram जो मैसेंजर है उसमें at the rate Easy Naukri search करके प्राप्त कर सकते हैं। तो इन सभी के जो लिंक हैं वो आपको डिस्क्रिप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो वहाँ से आप ज्वाइन हो सकते हैं। तो शुरू करते हैं बिना देरी करे। तो दोस्तों, पहला सवाल है, हाल ही में निम्न में निम्नलिखित में से किसके द्वारा मिशन सत्यनिष्ठा की शुरुआत की गई है? नीति आयोग, भारतीय रेलवे, केंद्रीय सतर्कता आयोग या इसरो? तो दोस्तों चारों विकल्प आपके सामने हैं, देख लेते हैं इसका जो सही जवाब है, और इसका सही जवाब है भारतीय रेलवे। भारतीय रेलवे ने एक मिशन सत्यनिष्ठा जो कार्यक्रम है उसकी शुरुआत की है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। टोक्यो ओलंपिक 2020 का जो शुभंकर है वो क्या है? जैसे कि आपको मालूम है दोस्तों, 2020 में जो ओलंपिक होना है वो टोक्यो में होना है और इसके शुभंकर वगैरह अभी से पूछ लिए जाएंगे एग्जाम्स में, ठीक है। तो मैं आपको ऑप्शंस दे दे रहा हूं, आप बताइएगा अगर आपको मालूम हो तो। सुमिटी, साकुरुसा सोऊ, सांकुरा या मिराई तोवा। तो निश्चित रूप से अब बहुत सारे लोग नाम से ही जान गए होंगे दोस्तों, मिराई तोवा जो कि जापान या टोक्यो ओलंपिक 2020 का आधिकारिक शुभंकर है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। किस देश ने रोहिंग्या संकट के आलोक में म्यांमार की आंग सान सू को दी गई नागरिकता वापस ले ली थी? विकल्प है आपके सामने नॉर्वे, दूसरा है आयरलैंड, तीसरा है कनाडा और चौथा है न्यूजीलैंड। तो दोस्तों अभी आपको मालूम है रोहिंग्या संकट हुआ था जिसमें कि रोहिंग्या जितने भी मुस्लिम्स थे उनको म्यांमार से निकाल दिया गया था। उन्होंने भारत में और बांग्लादेश में अपने जो नज़दीक देश हैं उसमें यहाँ शरण ली थी, लेकिन कहीं ना कहीं इसका प्रभाव वहाँ के प्रशासन पर भी पड़ा और वहाँ की प्रशासिका आंग सान सू पर भी पड़ा। तो दोस्तों सही विकल्प है इसका कनाडा, जहाँ जिसने कि आंग सान सू से जो म्यांमार के रोहिंग्या को निकालने का या संकट, जिस तरह से रोहिंग्या संकट म्यांमार में शुरू हुआ, उसको आंग सान सू को जो नागरिकता दी गई थी उसे वापस ले लिया था। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब तक का विश्व का सबसे बड़ा पक्षी का दर्जा अभी फिलहाल में किसे दिया गया है? अरबियन ऑस्ट्रिच, डोडो, कैरोलिना पार्किट या बॉर्बेन टाइटन?
तो दोस्तों 2018 की बात करें तो दोस्तों अभी फ़िलहाल में ही ये सबसे बड़े पक्षी का जो दर्जा मिला है वो अपने आप कमेंट जरूर करिएगा दोस्तों, बोरवेन टाइटन को मिला है, नाम याद रखिएगा, करंट का है दोस्तों। और दोस्तों ये एलिफेंट बर्ड प्रजाति से संबंधित है और इसकी लंबाई दोस्तों है लगभग 100 फीट, ठीक है। तो सबसे बड़ा पक्षी का दर्जा इनसे प्राप्त हुआ है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। S S S E C K या सैक किट क्या है? सार्स परीक्षण किट, बलात्कार जांच किट, एड्स परीक्षण किट या टीबी परीक्षण किट। तो दोस्तों इसका जो सही जवाब है, अगर आपके पास आंसर है तो कमेंट जरूर करें। दोस्तों इसे रेप जांच किट के रूप में सामने लाया गया है। जिस तरह से बलात्कार वगैरह इस तरह की चीज़ें आजकल सामने आ रही हैं तो उसमें पुरुष का वीर्य और महिला के खून का समावेश किया जाता है, किट किया जाता है कि वाकई में जो रेप है वो सही है या नहीं। ये सभी पुलिस थानों में मौजूद मिलती है ये किट। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने निम्नलिखित में से किस जगह पर 18 सितंबर 2018 को स्पेस टेक्नोलॉजी इनोवेशन सेंटर का उद्घाटन किया इसरो के द्वारा? तो दोस्तों ऑप्शन हैं चेन्नई, अहमदाबाद, उदयपुर या अगरतला। तो दोस्तों अभी फिलहाल में ही जो इसरो है, भारतीय अनुसंधान, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, जिसका हेडक्वार्टर है वो बेंगलुरु में है, और इन्होंने अभी अगरतला में यहाँ पर एक्यूबेशन सेंटर का उद्घाटन करा है, जो कि अंतरिक्ष संबंधी विभिन्न अनुसंधान के लिए एक प्रयोगशाला का कार्य करेगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भारत ने किस वर्ष तक निर्यात को दोगुना करने का लक्ष्य रखा है? बहुत सीधा क्वेश्चन है और सभी में एग्जाम्स में पूछा जाता है। ऑप्शंस हैं वर्ष 2025, 2027, 2028 या 2030। तो दोस्तों इसका बिना देरी करें मैं सही जवाब बता रहा हूँ। सही जवाब है वर्ष 2025 तक भारत ने निर्यात को दोगुना करने का लक्ष्य निर्धारित किया है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। वित्त मंत्रालय ने किस डिजिटल किस डिजिटल लेन देन के क्षेत्र में किस बैंक को देश का सर्वश्रेष्ठ सार्वजनिक बैंक घोषित किया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन है आपके पास Bharatiya state bank, Punjab national bank, bank of Baroda, Canara bank. तो दोस्तों डिजिटल लेन देन जो कि आज आम जरूरत बन चुकी है कंज्यूमर्स की, और बैंक इसमें सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका बैंकों की रही है। तो दोस्तों अभी वित्त मंत्रालय और आरबीआई की तरफ से एक रिपोर्ट आई है जिसमें कि पंजाब नेशनल बैंक को देश का सर्वश्रेष्ठ डिजिटल लेन देन वाला जो सार्वजनिक बैंक है उसे पंजाब नेशनल बैंक को घोषित किया है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। श्री प्रेयर पुस्तक किस लेखक की है? सलमान रश्दी, अमिताभ घोष, खालिद हुसैनी या झुम्पा लाहिड़ी? तो दोस्तों जो सी प्रेयर अभी भी पुस्तक है, अभी एएलपी की परीक्षा, ग्रुप डी की परीक्षा में पुस्तकें बहुत पूछी गई, तो निश्चित रूप से पुस्तकों से जुड़े हुए क्वेश्चन सवाल आपसे भी पूछे जा सकते हैं मेंस में या आरपीएफ के एग्जाम में। तो दोस्तों सही जवाब है इसका खालिद हुसैनी। सी प्रेयर जो पुस्तक है वो खालिद हुसैनी की है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भारत सरकार ने 1 सितंबर 2018 से ऑक्सीटोसिन जो इंजेक्शन है उसके रिटेल स्टोर के द्वारा बिक्री पर जो प्रतिबंध लगा दिया है। अब इस दवा का निर्माण और वितरण केवल एक कंपनी करेगी, वो कौन सी है? दोस्तों आपको मालूम है ऑक्सीटोसिन बहुत ही घातक इंजेक्शन रहता है, इसमें इस सब्जियों में भी इस लोग यूज़ करते हैं, पशुओं को आ, दूध वगैरह निकालने वाले जो दुधारू पशु होते हैं उनको भी लगा देते हैं, जिससे कि आ, उस तरह का दूध जब मानव शरीर में आता है तो वो घातक रहता है। तो इस इंजेक्शन का जो सार्वजनिक वितरण है उसको भी सरकार ने बैन कर दिया, केवल एक कंपनी ही इसे करेगी। ऑप्शन है आपके सामने Karnataka antibiotics limited, Hindustan antibiotics limited, Aurobindo pharma limited या सन फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड। चलिए दो, दोस्तों देख लेते हैं बिना देरी करे आंसर, और सही जवाब है कर्नाटक एरोबायोटिक लिमिटेड। ये कंपनी है, केवल यही इसका दवा का निर्माण करेगी और वितरण करेगी। तो दोस्तों ये तीसरा भाग हुआ RRB ALP सेकंड और आरपीएफ के लिए। निश्चित रूप से आपको ये पूरा Pdf फाइल आपको टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो Easy naukri dot O R G से आप जुड़े रहिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। अगले वीडियो के साथ एक बार फिर मुलाकात करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।